Good morning students. Today we are starting a new topic for class 7th for both medium. Topic name simple equations and volume first सरल समीकरण। ये वीडियो जो है हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है। देखिए सबसे पहले अपन जानते हैं लीनियर इक्वेशन के बारे में। लीनियर इक्वेशन के बारे में पढ़ते हैं। लीनियर इक्वेशन क्या होता है? Highest power of the variables is one, जिसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर जो एक होगी, वन होगी, उस इक्वेशन को लीनियर इक्वेशन कहेंगे। यहाँ पे देखिए फॉर एग्जांपल एक्स की जो पावर है वो वन है, ठीक है, तो इस कारण से three x equal to twenty one. और एक इक्वेशन के लिए आपको याद रख, ध्यान में रखना है कि दोनों साइड, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड है वो इक्वल के सिंबल के द्वारा डिवाइड होनी चाहिए, ठीक है। इक्वल का सिंबल इक्वेशन में मौजूद होना चाहिए। अगर इक्वल का सिंबल नहीं होगा तो वो पॉलिनोमियल हो जाएगा, बहुपद हो जाएगा भाई, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है x by two plus four upon three equal to four. इसमें भी देखिए एक्स की मैक्सिमम पावर है वो वन है, इस कारण से दिस ये जो इक्वेशन है ये भी लीनियर इक्वेशन होगी। अब है linear equations in one variable. ये तो हमने लीनियर इक्वेशन के बारे में जाना है और अब जानते हैं कि लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल में आप सेवन्थ class में सिर्फ आपके लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल्स में ही पढ़ने को मिले पढ़ने को मिलेगा। टू वेरिएबल्स के अंदर लीनियर इक्वेशन आपको अपर class में पढ़ने को मिलेगा। देखिए तो वन वेरिएबल्स में लीनियर इक्वेशन क्या होता है? In which equation has only one variable, वे समीकरण जिसमें केवल एक ही चर हो। तो यहाँ पे देखिए ये ये और ये दोनों कांस्टेंट फॉर्म है, कांस्टेंट टर्म्स हैं, और ये जो ए है ये वेरिएबल है और ये अकेला ही है, इसके साथ कहीं पे भी बी और सी दूसरा वेरिएबल्स नहीं है। तो इस कारण से ये जो है ऊपर वाला जो है ये लीनियर इक्वेशन है वन वेरिएबल में। अब देखिए नीचे यहाँ एक वेरिएबल एक्स है, दूसरा वेरिएबल वाई है, इस कारण से ये इक्वेशन लीनियर इक्वेशन तो है बट वन वेरिएबल्स में नहीं है, ठीक है। अब देखिए भाई।